अलोओ फ्रेंड कैसे हैं आप सभी आप देखर हैं डिफेर्ण्ड यूनिक लाशी चहां पर आपको मेहत के सब अलग हो सबसेलग तरीके डिफेर्ण्ड यूनिक तरीके समझा जाता है जससे कि आप लाब में कभी भी मेहत बना हो ुए को खूंच में कि रहा है कि शेसी रुपए में 12 खरी दी जाती है तुए और三 से में 5 एवाउप लिपतक है अब आप से पूंच रहा है उसमें प्रॉफिट्ट कितने परसंट तो देखो profit and lens का question हो, discount का question हो, percentage का question हो, simple instant का question हो, कोई भी question हो मैत का, आपको सिर्फ एक काम करना है, आपको सिर्फ मैत का जो आपको सवाल दिया, उसको इतने अच्छे से पढ़ो कि आपको बस समझ में आ जाए वो, चाहे आप इसको slow पढ़ो या speed पढ़ो, बस समझ में आना कितना question पढ़ा, इसको आप समझो, imagine करो, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यह हुआ है, कि 600 रुपे में जब 12 बस्तक खरीद दिया रही है, तो एक बस्तक का rate जो है, वो 50 रुपे है, 600 में 12 है, तो एक का कितना हुआ, 50 रुपे, आपने इतनी बात को समझ लिए ना, पुस्तक खरीद निकलकर आया, 50 रुपे, अब कहिरा है, 300 रुपे में 5 पुस्तक बेच रही है, अब इसका मतलब क्या हुआ है, जब 300 रुपे में 5 पुस्तक बेच रही है, तो एक पुस्तक कर आपका, 60 रुपे, बात सारी किलिए रही है, अब यहे हमने पूरा question भी नहीं लोगों कैसे अंसर आया है आपसे कह रहा है चेस्टो में बारा पुस्तक करें जी आप मैं इसका मतलब समझे गई कि पचास रुपे की एक पुस्तक में पड़ी जी आप यहां से बता सकते हो कितने परसंट प्रोफिट हुआ है 20% क्योंकि 50 की आई थी 50 की 10% 5 रुपए 20 पर जी और 10 रुपए और 60 रुपवी किए याया मैं समझिन में ना चाहिए फिर गिसे के एक आपके है रही है बहुत ज़िधा है मैप क्युं आपको हार लगता है क्यों आप पर दे क्यों वह सब्सक्राइब केलती हैं आज लोगका में इतने वीक क्य 호 cyn trading आधि उनकी पूरी लाइब लेकि फॉर्मूला ट्रेग शोरी में निकल निकल लिए उन्होंने कभी भी महत के सवालों को अच्छे से तो नहीं समझाए अगर आम मैत के सवाल को दो फॉर्मॉला ट्रेक जी सारी बनते हैं यह यह कोई अपने बने बनाए नहीं यह सारी चीज़ बनाई जाती है आपको मतलब इसली कुशन सौल कर सको इसली है लेकिन बनते तो सब कुछ इसी से हैं आप अगर सवाल को यह अच्छ समझ में आएगा फिर देखना आपको मैत कितना अच्छा लगेगा आपका हर सवाल का अंसर वह जल्दी आए करेगा और आपको सबसे अच्छा मैत थी लगेगा इसके लावे फिर आपको कोई सब्चे इतना इजी नहीं लगएगा जितना यादा मैत है क्योंकि दोकर दोस् सरह दोको कुछ इसमें दिया हा वहा है मैंड लगा कर इसमें से निकालना पड़ता है यूंध सही के अंदर दी हुई है वसा मैंड लगाना है कि कासे कों से मारी निकल कर आइगी तो इस तरीके साब सारे कुषणों के आंसर निकाल सकते हैं एक मैयत मैं आपको अपने पास स कितना भी बड़ा क्उैश्चन क्यूं नहां आप उसकी एक लाइन पड़ो मतलब समझो उसकी वाह दो उसके आंगे की लाइन पड़ो इस तरीके से मैद के सभालों को शुल परो फिर देखना आपकर मैद के सभालों के संसाल से कितनी जल्दी आते हैं टीकेट फेंट ओके